मतलब है चार का एक नंबर है, चार का एक नंबर 23.3 का चार का एक नंबर है। तो बोला in triangle P Q R angle Q is the right angle है। अगर बोल रहा पी आर इतना दिया हुआ, Q R minus R Q इतना दिया हुआ वन, तो बोला let's the determine the cos P minus cos R का वैल्यू क्या होगा। देखिए क्या होगा था, कहने का मतलब है कि बाबू लोग पहले ये ऐसे बना लीजिएगा, ऐसे किए पच्चीस नंबर चैप्टर में बहुत बार पढ़े होंगे। ये दे दिया है रूट फाइव यूनिट, ये हम लोग का दिया हुआ, ठीक है। पी आर दिया हुआ, मतलब मान लीजिए इसको पी लिख दिए, इसको आर लिख दिए। अब क्या है, ये बचा तो क्यों बचा, कितना एंगल, ये एंगल है। तो कहने का मतलब है कि आप लिख सकते हैं, आप क्या लिखिएगा, आप ये लिखिएगा कि cos, cos P minus cos R, ये हम लोग का दिया हुआ, cos P minus cos R ये दिया हुआ given, G I V E N given, क्या दिया हुआ है, ये देखिए P Q minus Q R is equal to one होता है, ये हम लोग को दिया हुआ, ये हम लोग का दिया हुआ। कि तो कहने का मतलब है कि देखिए ये कॉस पी का क्या हो जाएगा, P Q by P R minus E cos R का Q R by P R. तो कहने का मतलब ये हुआ कि इसका एलसीएम लीजिए तो क्या हो जाएगा, पी आर हो जाएगा। तो पी आर जो होगा तो यहाँ से पी आर पी आर कटा तो पी क्यू आया माइनस E P R P R कटा तो क्यू आर आया। तो आप बोल सकते हैं P Q minus Q R का वैल्यू कितना दिया हुआ हम लोग का क्वेश्चन में दिया हुआ, P Q minus Q R का वैल्यू वन दिया हुआ, ऊपर वन हो जाएगा, नीचे पी आर है, पी आर का वैल्यू कितना दिया है, पी आर का वैल्यू रूट फाइव है, तो रूट फाइव दे दिया, ये आपका आंसर हो गया। कहने का मतलब है बाबू लोग ये चार का दो नंबर है। In triangle X Y Z, X Y Z angle Y is a right angle, if X Y two root three है unit and X Z Y Z two है तो unit, then the let us determine the value of sec x minus tan x क्या होता है। कहने का मतलब कि हम लोग पहले क्या करेंगे, परपेंडिकुलर हाइपोटेनियस वाला पच्चीस नंबर चैप्टर में जो हम लोग बहुत बार बनाए वो हो गया, ये एक्स हो गया, ये जेड हो गया, तो ये वाई हुआ। तो कहने का मतलब यहाँ एंगल बन रहा है, तो ये वैल्यू हम लोग को दिया हुआ है, एक्स वाई कितना दिया हुआ, टू रूट थ्री दिया हुआ, ये क्वेश्चन में मेंशन है, क्वेश्चन में कितना है ये टू रूट थ्री। तो आप बोल सकते हैं कि गिवन दिया हुआ आखिरकार, तो यहाँ देखिए क्या दिया हुआ, गिवन दिया हुआ ये है कि X Y is equal to two root three unit, ठीक है। तो एंड क्या है, X Z minus Y Z is equal to two unit, is equal to two unit, ये भी दिया हुआ, यहाँ का दिया हुआ, यहाँ गौर से देखिए ये दिया हुआ ये। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आप ये लिखे, क्या लिखे कि वैल्यू जो निकालना है, क्या लिख रहे हैं, value sec x minus tan x, ये लिखे, तो सेक एक्स कितना है, तो सेक एक्स हो गया एक्स जेड, और नीचे क्या हो जाएगा Y X Y X Z, यहाँ देखिए एक्स जेड, ये वाला एक्स जेड और नीचे क्या हो जाएगा एक्स वाई। इसको इससे कंपेयर करें तो इसको इससे करेंगे, ये हो गया क्या हो गया, ये हो गया हाइपोटेनियस, ये हो गया परपेंडिकुलर, ये क्या हो गया बेस, तो हो गया X Z by X Y minus tan का हो गया, तो टेन का क्या होगा पी बाई बी, ये बहुत बार ये आप लोग किए थे। तो कहने का मतलब वाई जेड, वाई जेड यहाँ देखिए, ये देखिए वाई जेड, वाई जेड हो गया और नीचे क्या हो जाएगा एक्स वाई, तो इसको इससे कर रहे हैं तो पी बाई बी इसको इससे कर रहे हैं, तो यहाँ देखिए Y Z by X Y, ये दोनों का क्या लेंगे एलसीएम लेंगे, तो एक्स वाई आया, यहाँ से एक्स वाई करते हो X Z minus Y Z, तो यानी आप बोल सकते हैं X Z minus Y Z का क्या वैल्यू टू बाई क्या है, वो एक्स वाई का वैल्यू कितना दिया हुआ हम लोग का, एक्स वाई का वैल्यू है टू रूट थ्री। तो आप बोल सकते हैं, आप बोल सकते हैं कि ये जो है आपका टू टू कट गया, तो यहाँ से क्या बचा वन बाई रूट थ्री, तो इसका आंसर क्या निकला वन बाई रूट थ्री, ये आपका आंसर हो गया। तो इस तरह से बनाइएगा, इजी है, ज़्यादा हार्ड नहीं है।